ओम शान्ती 13-4-2022 की साकार मुरली मीठे बच्चे ग्रहस्त व्यवहार में रहते कमाल कर दिखानी है स्रेश्टाचारी देवता बनने और बनाने की सेवा करनी है प्रश्न राजाई के वर्षे का अधिकार किन बच्चों को प्राप्त होता है उत्तर जो बाप के समीब सम्मंध में आते हैं अपनी चलन और आमधनी का पूरा-पूरा समाचार बाप को देते हैं ऐसे मातेले बच्चे ही राजाई के वर्षे का अधिकार प्राप्त करते हैं जो बाप के आगे आते ही नहीं अपना समाचार सुनाते ही नहीं उन्हें राजाई का वर्षा मिल नहीं सकता वह हैं सोतेले बच्चे बाबा कहते बच्चे अपना पूरा-पूरा समाचार दो तो बाबा समझे यह क्या सर्विस कर रहे हैं बाबा बच्चों को हर हालत में उच्पद पाने का पुरुशार्थ कराते हैं गीत कौन आया मेरे मन के द्वारे ओम शांती बच्चे जानते हैं परमपिता परमात्मा शिव से हमारा क्या सम्मंद है परमपिता तो कहते ही हैं पतित पावन अक्षर भी डाल दो दिल में हैं कि पतित पावन परम पिता परमात्मा शिव से हमारा सम्मंद बाप का है बाप कहते हैं मैं बच्चों के सामने प्रत्यक्ष होता हूँ बाप बच्चों से ही रुह रिहान करते हैं मिलते जुलते हैं जो बात समझाई जाती है वह फिर औरों को समझानी है अभी तुम जगत अंबा और जगत पिता को भी जानते हो शिव को जगत पिता नहीं कहेंगे अभी तुम जगत अंबा और जगत पिता को भी जानते हो शिव को जगत पिता नहीं कहेंगे क्योंकि जगत में प्रजा है इसलिए कहा जाता है प्रजा पिता ब्रह्मा और जगत अंबा अंबा सारे जगत की इससे सिद्ध हुआ वहर अचाईता है यह भी समझ चाहिए मनश्यतों सब परमात्मा को याद करते हैं परन्तु जानते नहीं तुम अब परमपिता परमात्मा को जगत अंबा को प्रजा पिता ब्रह्मा को जानते हो उनकी आय संतान बने हो लोकेक माबाप तो सबको है उनको जगत अंबा जगत पिता नहीं कहेंगे जगत अंबा जगत पिता होकर गए है इस समय फिर तुम आकर उनके बने हो फिर से हिस्ट्री जॉग्रफी रिपीट हो रही है तुम जानते हो हम अब बाप से वर्षा ले रहे हैं बाप है स्वर्ग स्थापन करने वाला जिसमें लक्ष्मी नारायन का राज्य था तुमको भी बादशाही मिली थी अब फिर से तुम ले रहे हो तुमको पूछना चाहिए परमपिता परमात्मा को जानते हो यह बात ऐसी है जो समझते हुए भी भूल जाते हैं अपने आपको भूल मात पिता को भूल वर्षा गवा देते हैं यह है ही युद्ध स्थल तुम इस समय माया पर जीत पाने के लिए युद्ध के मैदान पर खड़े हो जब तक अंतना आये तो लड़ाई चलती रहेगी उस लड़ाई वाले भी जानते हैं अगर हम चाहें तो सेकेंड में सब को उड़ा दें अभी तो एक दो को हतियार देते रहते हैं करजा देते रहते हैं अगर कोई मार दे तो करजा खत्म हो जाएगा बाबा भी अकभार पढ़ते हैं बच्चों को भी अकभार पढ़कर उससे सर्विस करनी चाहिए बाबा से पूछना चाहिए बाबा आप तो मालिक हो फिर रेडियो क्यों सुनते हो अब बच्चे मालिक तो शिवाव हैं हमको कैसे पता पड़े कि वायू मंडल क्या है कहां तक लड़ाई आदी के आसार है इस समय गपोडे तो बहुत मारते हैं सदाचार कमेटिया आदी बनाते हैं उनको लिखना चाहिए यह दुनिया ही भरष्टाचारी है सदाचारी कोई कैसे हो सकता है भरष्टाचारी विकारी को कहा जाता है यह बातें तुम बच्चे ही जानते हो बच्चों में भी नमबरवार हैं तुम सबसे पूछो के परमपिता परमात्मा से आपका क्या सम्मन्द है जैसे क्रिश्चन जानते हैं क्राइस्ट ने फलाने समय पर जन्म लिया अच्छा उनके आगे कौन थे लक्ष्मी नारायन को राज्य किये कितना समय हुआ इस समय आदी सनातन देवी देवता धर्म वाले ही धर्म भरष्ट कर्म भरष्ट हो गए है शास्त्रों में ही लाखो वर्ष कह दिया है प्रम्हा और जगत अमबा भी हमारे मम्मा बाबा है फिर पूछा जाता है लक्ष्मी नारायन को सत्युक का वर्ष कहां से मिला पांच हजार वर्ष हुआ मिला था अब नहीं है अब मिल रहा है अब हिस्ट्री रिपीट हो रही है अब सभी को बाब का संदेश कैसे दें क्या घर घर में धिंडोरा पीटें अच्छा बोड भी तुम लगा सकते हो क्योंकि तुम हो मास्टर और विनाशी सर्जन परम्पिता परमात्म है निराकार अब यह तो कोई नहीं जानते कि शिवाबन ने किसके शरीर में जन्म लिया ऐसे भी नहीं कह सकते कि कृष्ण के शरीर में प्रवेश कर जन्म लिया यह तो तुम नंबरवार जानते हो कि वह हमारा परम्पिता भी है और हमारा टीचर भी है हमको बहुत अच्छी सिक्षा दे रहे हैं बाबा फिर से कल्प के बाद आकर मिले हैं समझते हो पक्का पक्का निश्चय भी है फिर घर जाते ही वह नशा उड़ जाता है घर ग्रहस्त में रहते धंदा धोरी में रहते कहां तक नशा रहता है यह तो जरूर बाब को लिखना चाहिए परन्तु बच्चे बाब को पूरा समाचार देते नहीं तुम बच्चे बाब को पूरा जानते हो तो बाब को भी तुम्हारा पूरा मालूम होना चाहिए जबकि वह तुम्हारा दादा है तो उनको तुम्हारी चलन और आमधनी का पूरा-पूरा मालूम होना चाहिए तब तो मत देंगे तुम कहेंगे शिबाबा तो अंतर्यामी है परन्तु या ब्रह्मा कैसे जाने कोई तो बाबा के आगे आते ही नहीं है इसलिए समझा जाता है या सौतेले बच्चे है तो राजाई का वर्षा नहीं पा सकेंगे अगर श्रीमत पर चलना है तो पूरा समचार देना है बच्चे भी बाब का सब कुछ जान लेते हैं बाब को भी समचार देना चाहिए यह है हमारा रोहानी ग्रहस्त व्यवहार का सम्मंद यह है रोहानी ईश्वरिय परिवार सुप्रीम रूह से सभी आत्माओं का सम्मंद है ना सबसे यह प्रश्ण पूछो कि तुम इन लक्षमी नारायन को जानते हो परमपिता परमात्मा को जानते हो तुम सत्युगी स्रिष्ट अचारी देवी देवताओं को जानते हो तुम लिख सकते हो कि इन सब बातों को जानने से तुम स्रिष्ट अचारी बन सकते हो नहीं तो कदाचित नहीं बन सकते ऐसी ऐसी सर्विस करने से तुम उचपद पा सकते हो प्रष्टाचारी को स्रिष्टाचारी बनाना यह तुम्हारा धंदा है तो क्यों नहीं बोड लगाते हो स्त्रीपुरुस दोनों इस सर्विस पर है बाबा डारेक्शन देते हैं परन्तु बच्चे फिर भूल जाते हैं अपने ही धंदे में लग जाते हैं सर्विस जो करनी है वह करते ही नहीं है ना पूरा समाचार देते हैं ना बोड लगाते हैं बोड नहीं लगाया सर्विस नहीं की तो समझेंगे देह अभिमान बहुत है मुरली तो सब सुनते हैं बाबा क्या कहते हैं अनेक मत मिलती है प्रदर्शनी के लिए बाबा कहते बच्चे गर्मी है तो पहाड़ी पर जाकर प्रबंद करो अब देखें कहां से समचार आता है कि बाबा हमें प्रबंद कर सकते हैं जानकारी है तो जाकर हावल वा धर्मशाला लेकर प्रबंद रचना है तो बहुतों को संदेश मिले यहां भी बोड लगा हुआ हो ग्यान सागर पतित पावन निराकार परमात्मा से तुम्हारा क्या सम्मंद है फिर जगत अंबा और जगत पिता से तुम्हारा क्या सम्मंद है वह क्या देंगे जरूर जगत का मालिक बनाएंगे बरोबर तुम अब बन रहे हूँ, कल्प पहले भी बने थे तुम या बोड लिख दो फिर और सब प्रशन ही खत्म हो जाएंगे लक्ष्मी नरायन को या विश्व के मालिक पने का वर्शा कैसे मिला? पूछने वाला तो जरूर जानता होगा अगर इतनी सर्विस नहीं करेंगे तो गद्दी पर कैसे बैठेंगे? यह राजयोग है नर से नारायन बनने का प्रशा बनने का नहीं क्या तुम यहाँ प्रशा बनने आए हो? बाबा के पास समाचार आए तो बाबा समझे कि यह सर्विस कर रहे हैं ना घर का ना सर्विस का समाचार देंगे तो कैसे समझेंगे कि यह विजय माला में आएंगे? निश्चय बुद्धी विजय अंती, संशय बुद्धी विनाशंती तुम जानते हो अभी हमारी राजधानी स्थापन हो रही है उस राजधानी में उच्पद पाने का तुम बच्चों को पुरुशार्थ करना है परन्तु कोई की तकदीर में नहीं है तो टीचर क्या कर सकते हैं? तुम ने ही ऐसे खोटे कर्म किये हैं जो तुमें भूगना पड़ता है ममा ने अच्छे कर्म किये हैं तो कितना अच्छा अटेंशन से ममा ने उच्पद प्राप्त किया तुम बच्चों को हर हालत में खुब पुरुशार्थ करना है तुम बच्चों को हर हालत में खुब पुरुशार्थ करना चाहिए बाबा ने राय दी है बोड बनाए लगाना चाहिए और छोटे छोटे पर्चे बना कर बांटने चाहिए कि इन लक्षमी नरायन को जानने से तुम यह स्रेश्ट अचारी देवता बन जाएंगे शुबकारे में देरी नहीं करनी चाहिए तुम मीठे मीठे बच्चों को बहुत सर्विस करनी चाहिए ग्रहस्त व्यवहार में रहते कमाल कर दिखानी है कब छोड़ने का ख्याल नहीं करना है तुम जानते हो बाबा हमको ब्रह्मा द्वारा सिखला रहे है शिव बाबा भारत में आया है तो क्या निराकार आया कैसे आया क्या किया कोई को पता ही नहीं है शिवरात्री मनाते हैं जरा भी पता नहीं है प्रमात्मा आते ही हैं पावन बनाने बाबा कहते हैं कोई भी बात में मौचते हो तो पूछो कि बाबा हम को यह बात समझ में नहीं आती है 84 जन्मों का राज भी समझाया है वर्णों में भी आना है तुम यह धार ना करते हो बरो बर हमने ऐसे 84 जन्म लिये हैं अब फिर हम सूरेवन्शी बनते हैं जितना जो पुरशार्त करेगा उतना उच्पद पाएगा कितनी सहज बात है फिर भी बुद्धी में बैठता नहीं है तो आकर पूछो बाबा हम इस समझानी में मूझते हैं पहले पहले अल्फ का परिचय देना यह बोर्ड सब लगा दे इस नौलिज से तुम सदा खुशी इस नौलिज से तुम सदा सुखी स्रिष्टाचारी बन जाते हो तो यह अच्छा है ना टेम्टेशन होगा क्यो ना ऐसी बात जाकर समझे बाबा सर्विश से समझ जाएंगे कि कौन-कौन सच्चा बच्चा है जो अटेंशन देते हैं वही माला का दाना बनेंगे करके दिखाना है तुम तो प्रैक्टिकल सम्मुक बैट सुन रहे हो बाकी बच्चे मुरली द्वारा सुनेंगे यह सब समझने की बाते हैं परमात्म बाब भी हैं फिर पतित से पावन बना कर ले जाते हैं तो गुरू हो गया स्रश्टी के आदी मद्य अंत की नौलिज सिक्षक बन पढ़ाते हैं तो वो तीनों हो गए न परन्तु बहुत बच्चे भूल जाते हैं बुद्धी से वह नशा निकल जाता है नहीं तो इस्थाई खुशी रहनी चाहिए अच्छा मीठे मीठे सिकल्दे बच्चों प्रती मात पिता बाब दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रोहानी बाब की रोहानी बच्चों को नमस्ते हम रोहानी बच्चों की रोहानी मात पिता बाब दादा को याद प्यार गुड मॉनिंग और नमस्ते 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 धारना के लिए मुख्य सार पहला विजय माला का दाना बनने के लिए अपने उपर पूरा अटेंशन देना है स्रेष्टाचारी बनने और बनाने की सेवा करनी है दूसरा कोई भी ऐसा खोटा कर्म नहीं करना है जिसकी भोगना भोगनी पड़े बाब की राय पर कदम कदम चलना है वरदान अपनी आकरशन मैं इस्तिती द्वारा सर्व को आकरशित करने वाले रोहानी सेवाधारी भव रोहानी सेवाधारी कभी यह नहीं सोच सकते कि सेवा में ब्रद्धी नहीं होती या सुनने वाले नहीं मिलते सुनने वाले बहुत हैं सिर्फ आप अपनी इस्तिती रोहानी आकरशन मैं बनाओ जब चुम्बक अपनी तरफ खीच सकता है तो क्या आपकी रोहानी शक्ती आत्माओं को नहीं कीच सकती तो रोहानी आकर्षण करने वाले चुम्बग बनो जिससे आत्माई स्वतह आकरशित होकर आपके सामने आ जाएं यही आप रोहानी सेवाधारी बच्चों की सेवा है स्लोगन समाधान स्वरूप बनना है तो सबको स्नेह और सम्मान देते चलो मातेश्वरी जी के अनमूल महावाक्य परमात्मा एक है बाकि सर्व मनुष्य आत्माएं है अब यह तो सारी दुनिया जानती है कि परमात्मा एक है वो सर्व शक्तिवान है जानी जाननहार है ऐसे तो सारी दुनिया खुद भी कहती है हम परमात्मा की संतान है परमात्मा एक है भल कोई धर्मवाला हो वो भी परमात्मा को ही मानते है वो भी अपने को परमात्मा द्वारा भेजा हुआ संदेश वाहक समझते हैं ऐसे ही संदेश लेकर अपने अपने धर्म की स्थापना करते हैं जैसे गुरुनानक ने भी परमात्मा की इतनी बड़ाई की एकोमकार सत नाम एकोमकार का अर्थ है परमात्मा एक है सत नाम अर्थात उसका नाम सत्य है तो गोया परमात्मा नाम रूप वाला भी है अविनाशी है अकाल मूर्त भी है तो फिर करता पुरुष भी है माना वो खुद अकरता होते हुए भी कैसे ब्रह्मातन द्वारा करता पुरुष बनता है अब यह सारी महिमा एक परमात्मा की है अब मनुष इतना समझते हुए फिर भी कहते हैं इश्वर सरवत्र है अहम आत्मा सो परमात्मा है अगर सभी परमात्मा ठहरे फिर एक ओमकार यह महिमा किस परमात्मा की करते हैं इससे सिद्ध है कि परमात्मा एक है अच्छा, ओम शांती बंद मेरे, हूँ पल के ना पल भर बंद मेरे इन लहरों को दामन में भर जाओं आप दिश्टियों ही दे ते रहों बाबा